जय हिंद दोस्तों, मैं विपिन कुमार आपका अपने YouTube channel VAP study point में आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। जैसे कि दोस्तों आपको पता है, हम आपको मैथ पढ़ा रहे हैं। मैथ में हमारा जो चैप्टर चल रहा है PROFIT AND LOSS, उसका हम तक हमने आपको एक लेक्चर प्रोवाइड करा चुके हैं। और आगे बढ़ने से पहले सबसे पहले आप वीडियो को लाइक करें, वीडियो शेयर करें एंड चैनल सब्सक्राइब करना न भूलें, क्योंकि आपको पता है जो आने वाली आगे सभी वीडियो है आपको इसी चैनल पर मिलेगी। वो आप, आप तक तभी पहुंच पाएगी जब आप इसको सब्सक्राइब कर लोगे, क्योंकि आपके पास इन्फॉर्मेशन पहुंचनी बहुत आवश्यक है। तो दोस्तों जो हमने आपको पीछे प्रीवियस वीडियो में PROFIT AND LOSS का चैप्टर स्टार्ट किया था, उसके बारे में कुछ छोटे-छोटे कंसेप्ट आपको समझा दिए थे। आज उनसे कुछ आगे बढ़ेंगे और आपको समझाते हैं। तो देखो दोस्तों, कल हमने आपको क्या-क्या profit percent, loss percent, make जो हमारा मार्क प्राइस होता है और जी कॉस्ट प्राइस, सेलिंग प्राइस, ये सब कुछ आपको अच्छे से हमने समझा दिया था। आज हम उससे आगे बढ़ेंगे। उससे आगे बढ़ देखो कुछ मैं आपको छोटे-छोटे पहले कंसेप्ट बता रहा हूँ, कुछ मतलब उन पे मतलब इन, इन कंसेप्ट का यूज हम क्वेश्चन में करेंगे। जैसे किसी वस्तु का कॉस्ट प्राइस दे देते हैं, किसी वस्तु का कॉस्ट प्राइस दे दिया या कह दिया कि, कि ए, कोई वस्तु है, उस वस्तु के मतलब कॉस्ट प्राइस में कितने परसेंट का प्रॉफिट हो रहा है या लॉस हो रहा है। ठीक है दोस्तों, तो कोई वस्तु है, किसी वस्तु के मतलब किसी वस्तु पर पंद्रह प्रतिशत का हमें प्रॉफिट हुआ है, ये हमें बोल दिया, या बीस परसेंट का प्रॉफिट हुआ है, तो कॉस्ट प्राइस और सेलिंग प्राइस का रेशो बताओ। इस तरह के क्वेश्चन भी हमारे बनेंगे। तो यहाँ से मैं आपको ये छोटा सा कंसेप्ट बता देता हूँ। जैसे सपोज that profit percent हुआ है हमको बीस परसेंट का, तो बीस परसेंट क्या होता है फ्रैक्शन वैल्यू में, एक बटे पाँच। हमें सीपी और एसपी का यदि रेशो निकालना होगा तो कैसे करते हैं? जब किसी भी वस्तु पर जितने परसेंट का लॉस या हानि होता है तो उस कंडीशन पे हमें सेलिंग प्राइस और कॉस्ट प्राइस का जो रेशो निकालना होता है वो देखो कैसे करते हैं। बीस परसेंट इज इक्वल टू कितना होता है, वन अपॉन फाइव। ये जो अपॉन वाली वैल्यू होती है इसको हम हमेशा क्या मानेंगे, कॉस्ट प्राइस। क्या मानेंगे, कॉस्ट प्राइस। कॉस्ट प्राइस क्यों मानते हैं इसको? क्योंकि हमें पता है लॉस परसेंट या प्रॉफिट परसेंट किस चीज़ को बेस मान के निकालते हैं हम, कॉस्ट प्राइस को। तो इसीलिए हम जो अपॉन वाली जो वैल्यू होगी उसको क्या मानेंगे, कॉस्ट प्राइस। तो कॉस्ट प्राइस कितनी हो गई हमने, यदि बीस परसेंट हमारा किसी प्रॉफिट हो रहा है किसी भी कॉस्ट प्राइस पर, तो यहाँ पे हमारा जो बीस percent is equal to one upon five के हो जाएगा। तो ये जो अपॉन वाली वैल्यू है वो क्या हो जाएगी, कॉस्ट प्राइस। और प्रॉफिट यदि पाँच का बीस परसेंट हम निकालते हैं तो कितना आता है, एक। कितना आता है, एक। यानी कि ये क्या हो जाएगा हमारा प्रॉफिट, यानी लाभ कितने का हो गया, एक का। तो यहाँ से हमें क्या निकालना है, कॉस्ट प्राइस तो हमारा आ गया कितना, पाँच। अब हमें क्या चाहिए, सेलिंग प्राइस। सेलिंग प्राइस क्या होता है हमारा, हमने आपको प्रीवियस वीडियो में आपको अच्छे से समझाया था सेलिंग प्राइस क्या होता है, यानी profit plus cost price. Profit कितना है हमारा, one plus five is equal to कितना, सिक्स। यानी कि इसमें इसको जोड़ देते हैं और ये हमारा क्या आ जाता है, सेलिंग प्राइस। तो यहाँ से सेलिंग प्राइस कितना आ गया, सिक्स। यानी हमारा कॉस्ट प्राइस और सेलिंग प्राइस का जो रेशो होगा वो कितना हो जाएगा, फाइव रेशो सिक्स। इस तरीके से हम इनका रेशो निकाल लेते हैं। आगे देखो, एक यदि मैं बोल देता हूँ किसी वस्तु पर किसी वस्तु पर पच्चीस पर यानी किसी वस्तु के कॉस्ट प्राइस पर पच्चीस प्रतिशत की क्या हुई है, लॉस हुआ है, यानी कि हानि। ठीक है, क्या हुई है, हानि। तो हमें कॉस्ट प्राइस और सेलिंग प्राइस का रेशो निकालना है इसी प्रकार फिर से। तो 25 परसेंट होता है कितना है, 25 परसेंट कितना होता है हमारा, वन अपॉन फोर। अभी हमने क्या बताया, जो अपॉन वाली वैल्यू होती है उसको क्या मानते हैं हम, कॉस्ट प्राइस। ये क्या हो जाएगी हमारी कॉस्ट प्राइस। चार पर चार का पच्चीस परसेंट कितना होता है, एक, यानी कि चार पे एक के क्या हो गए हमें, हानि। भाई ये क्या हो गए हमें, लॉस। कितने का, एक का। अब तो सेलिंग प्राइस कितना आ जाएगा यहाँ से, एचपी, एचपी कितना आ जाएगा, एचपी होता है हमारा सीपी माइनस लॉस, यानी सीपी कितना है हमारा four minus one is equal to कितना, थ्री। यानी कि ऐसे हम, ये तो मैंने आपको समझा दिया, डायरेक्ट क्या करते हैं हम इसमें से इसको घटा लेते हैं तो हमारा क्या आ जाता है, लॉस। यदि लॉस लॉस हो रहा है तो ये हमारा क्या आ जाएगा, सेलिंग प्राइस। तो यहाँ से सेलिंग प्राइस तीन और कॉस्ट प्राइस हमेशा हम नीचे वाली वैल्यू मानते हैं तो कितने हो जाएंगे, फोर रेशो थ्री। यहाँ से हम इस तरीके से यदि लॉस हो रहा है तो इस तरीके से निकाल लेंगे, प्रॉफिट हो रहा है तो ऐसे। ठीक है दोस्तों, अब बढ़ते हैं हम नए कंसेप्ट की ओर, कुछ नए क्वेश्चन की ओर। तो दोस्तों क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। मैंने जो अभी आपको कंसेप्ट बताया उसी उसी पर हमने एक ये क्वेश्चन आपको दिया है। क्वेश्चन बहुत ही सा है। क्वेश्चन है, किसी वस्तु को तीस प्रतिशत लाभ पर बेचा जाता है तो क्रय मूल्य और विक्रय मूल्य का अनुपात ज्ञात करें। अभी बिल्कुल पीछे ही हमने कुछ ही सेकंड पहले इस कंसेप्ट को आपको समझाया था। तो देखो कैसे करते हैं इस तरीके के क्वेश्चन को। कितने परसेंट का लाभ हो रहा है, तीस प्रतिशत। तीस परसेंट कितना होता है हमारा, तीन बटे दस। कितना होता है, तीन बटे दस। ये हमने क्या बताया था, इसको मानते हैं हम कॉस्ट प्राइस, और ये क्या है हमारा प्रॉफिट हो रहा है, यानी लाभ हो रहा है, तो ये हो गया हमारा प्रॉफिट। तो हमें निकालना क्या है, कॉस्ट प्राइस और सेलिंग प्राइस का रेशो, यानी कॉस्ट प्राइस यानी क्रय मूल्य और सेलिंग प्राइस यानी विक्रय मूल्य का रेशो, ठीक है, यानी कि अनुपात।
सीपी कितना आ गया हमारा दस। सेलिंग प्राइस क्या बताया था, कॉस्ट प्राइस में जितना भी प्रॉफिट हो रहा है उसको ऐड कर दो, तो यहाँ से सेलिंग प्राइस कितना आ जाता है हमारा तेरह। ठीक है दोस्तों, तो ये हो जाएगा हमारा तेरह। तो ये क्या हो गया हमारा कॉस्ट प्राइस और सेलिंग प्राइस का रेशो। बस ये इतना सा ही क्वेश्चन था, ये इसका आंसर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन स्क्रीन पर आ चुका है। क्वेश्चन क्या है, किसी वस्तु का लागत मूल्य और विक्रय मूल्य का अनुपात दिया है तो उस पर प्राप्त होने वाला लाभ प्रतिशत। इससे पहले हमें क्या दिया, प्रॉफिट दिया था, कॉस्ट प्राइस और सेलिंग प्राइस का रेशो निकाल रहे थे। इस बार क्या है, हमें कॉस्ट प्राइस और सेलिंग प्राइस का रेशो दिया है तो हमें प्रॉफिट परसेंट या लॉस परसेंट निकालना है। इस तरह के क्वेश्चन है अब हमारे। तो क्वेश्चन में दिया है हमें लागत मूल्य और विक्रय मूल्य का अनुपात। लागत मूल्य यानी क्या होता है हमारा कॉस्ट प्राइस और विक्रय मूल्य यानी सेलिंग प्राइस। ठीक है जी, इनका जो रेशो दिया है कितना, दो सौ सोलह अनुपात तीन सौ छः। तो हमें प्राप्त होने वाला लाभ प्रतिशत हमको निकालना है। ठीक है दोस्तों, तो लाभ प्रतिशत हम किस चीज़ पे निकालते हैं, कॉस्ट प्राइस पर, ये हमको चाहिए। तो यहाँ से इसको सोल्व कर लेते हैं, यानी कि जो रेशो में इसको जितना एक कट जाएगा इसको काट लो। अब देखो ये कितने से कट जाएगा, ये कट जाएगा अट्ठारह से, अट्ठारह कम अट्ठारह, और यहाँ पे तीन, अट्ठारह दूनी छत्तीस, ये भी अट्ठारह कम अट्ठारह कितने बच गए बारह, और एक सौ छब्बीस यानी अट्ठारह सत्ते एक सौ छब्बीस। तो यहाँ से कॉस्ट प्राइस और सेलिंग प्राइस का रेशो कितना हो गया, बारह रेशो सत्रह। तो यहाँ से यानी कि कोई वस्तु बारह रुपये में खरीद कर सत्रह में बेच दी तो कितने का प्रॉफिट हुआ हमें, पाँच का। कितने का, पाँच का। ठीक है जी, कितने का प्रॉफिट, पाँच का। तो हमें निकालना क्या था, प्रॉफिट परसेंट। प्रॉफिट परसेंट निकालने के लिए हमने क्या बताया था आपको, मैं फॉर्मूला बता देता हूँ क्या था, P upon C P into hundred. ये तो प्रॉफिट परसेंट के लिए हमने आपको बताया था। यानी प्रॉफिट कितना हुआ है रुपयों में, पाँच रुपये। कॉस्ट प्राइस कितना है हमारा, बारह, मल्टीप्लाई बाई कितना हो गया, हंड्रेड। तो यहाँ से अब करते, आपको पता है एक बटे बारह, एक बटे बारह परसेंट कितना होता था, हमने कितना बताया था, एक बटे बारह को यदि परसेंटेज में ले जाते थे कितना था ये हमारा, यानी कि साढ़े आठ के समथिंग होता था। ठीक है जी, कितना, एक बटे बारह साढ़े आठ के समथिंग होता था। तो इसको यहाँ से इसी प्रकार ये क्या हो जाएगा हमारा, एक बटे बारह है तो यानी पाँच, पाँच और चाहिए, यानी दोनों तरफा यदि मैं पाँच से मल्टीप्लाई करा दूंगा तो कितना हो जाएगा, आठ पंजे चालीस। ठीक है, तो चालीस के अप्रोक्स में कोई आंसर होगा। अब देखो चालीस से ये कम है तो ये तो हो नहीं सकता, ये ज़्यादा हो गया, ये भी कम हो गया, तो चालीस के आसपास जो सबसे ज़्यादा नज़दीक है कौन सा है, बी। तो यानी ये क्या हो जाएगा, इसका आंसर इतने परसेंट ये हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, क्योंकि हमें पूरी कैलकुलेशन नहीं करनी है, इस तरीके से ही अपना समय बचाना है। इस तरीके से आप अपना टाइम बचाओ और इस तरीके से ही क्वेश्चन को पेपर में भी अटेम्प्ट करना। ठीक है दोस्तों, बढ़ते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन पर।
नेक्स्ट क्वेश्चन स्क्रीन पर आ चुका है। क्वेश्चन देखो क्या है, यदि आठ सौ पचास रुपये सॉरी आठ सौ पचास वस्तुओं का लागत मूल्य पाँच सौ पचानवे वस्तुओं के विक्रय मूल्य के बराबर है तो प्रतिशत लाभ या हानि ज्ञात करो। सिंपल सा क्वेश्चन है। इस तरह के क्वेश्चन हमने आपको मतलब इस टाइप पे कुछ क्वेश्चन हमने प्रॉफिट उसमें सॉरी परसेंटेज में आपको कराए थे। देखो कैसे क्वेश्चन है, मैंने आपको समझाया था। जैसे कोई संख्या थी जैसे तीन A is equal to four B A लिखा हुआ है, यहाँ से मुझे ए और बी का यदि रेशो निकालना है तो हम क्या करते थे, ये वाला इसके नीचे चले जाता था और ये वाला यानी कि ए अपॉन बी ये इस तरीके से हो जाता था। ठीक है दोस्तों, यानी क्या हुआ, जो ए के साथ वाली वैल्यू वो बी के बी के नीचे चली जाएगी और जो बी के साथ वाली वो आ जाएगी ए के साथ में। ठीक है, इस तरीके से हम इस रिलेशन को डायरेक्ट करेंगे। तो इसका ये यूज हम यहाँ पे करेंगे जो ऊपर क्वेश्चन में दिया हुआ है। देखो कैसे करते हैं। अब यदि 850 वस्तुओं का लागत मूल्य यानी कॉस्ट प्राइस, 850 वस्तुओं का कॉस्ट प्राइस पाँच सौ पचानवे वस्तु के विक्रय मूल्य के बराबर है, पाँच सौ पचानवे वस्तु के सेलिंग प्राइस के बराबर है, तो कॉस्ट प्राइस और हमें क्या सॉरी क्या बताना है, तो प्रतिशत लाभ या हानि ज्ञात करनी है, यानी कि लॉस परसेंट या प्रॉफिट परसेंट हमको बताना है कितना इसका आंसर होगा। ऑप्शन इस प्रकार दिए हुए हैं। तो अब यहाँ से क्या करेंगे हम सीपी और एसपी का रेशो निकालेंगे, यानी इस तरीके से ये हो जाएगा हमारा, इस तरीके से हम ये निकालते हैं। लेकिन हमें इतना बड़ा करने की आवश्यकता नहीं, आपको ये इस तरीके से मत करो, यहाँ से आप दो तीन सेकंड बचा सकते हो। सीधा क्या करना है आपको, यानी सीपी और एसपी, मैंने अभी क्या बताया, जो यानी सेलिंग प्राइस के साथ में ये वाली कहाँ चली जाएगी, ये तो आ जाएगी हमारे इसके और ये इसके साथ, इस तरीके से अभी जो पीछे वाला कंसेप्ट था वो बताया था। तो आप ये दो लाइन ना लिख के सीधा यहाँ पे इस तरीके से कर सकते हो। ठीक है दोस्तों, तो अब यहाँ से इसको सोल्व कर लेते हैं। अब देखो ये कितने से कट जाएगा, सत्रह पंजे पिचासी, ये सत्रह तीन इक्यावन और सत्रह पंजे पिचासी, सात से कट, ये पाँच से कट जाएगा सात बार और पाँच से कितने बार, दस बार, यानी कॉस्ट प्राइस और सेलिंग प्राइस का रेशो कितना आ गया, सेवन रेशो टेन। यानी कोई वस्तु सात रुपये में खरीद कर कितने में बेची जा रही है, दस रुपये में, तो कितने रुपये का फायदा हुआ, तीन का, कितने पर, सात पर, यानी कि तीन बटे सात। परसेंटेज के लिए क्या करते हैं हम, यानी कि प्रतिशत के लिए सौ से गुना। तो अब ये कितना हो जाएगा, कितने परसेंट का हमें प्रॉफिट होगा, एक बटे सात कितना, चौदह से ही दो बटे सात। भाई ये तो होता है एक बटे सात की जो फ्रैक्शन में वैल्यू हम इसको परसेंटेज में लिखे तो क्या होता है, चौदह से ही दो बटे सात परसेंट को क्या लिखते हैं हम, एक बटे सात। तो यहाँ पे हमें क्या चाहिए, तीन, यानी कि तीन से इधर मल्टीप्लाई, तीन से इधर, ये कितना चौदह तीन बयालीस और दो तीन छः, यानी इतना हो जाएगा। अब देख लो ऑप्शन में कौन सा, ऑप्शन बी, ऑप्शन बी हमारा राइट आंसर, यानी ये कितना हो गया हमारा, कितने परसेंट, 42.84%। इस तरीके से हम इस तरीके के क्वेश्चन को कर सकते हैं। अब बढ़ेंगे आगे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन स्क्रीन पर आ चुका है। क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 4 पे आ चुके हैं हम। एक व्यक्ति 80 किलो चावल खरीदता है और उसे 30 किलो के लिए 30 किलो के लिए लिए गए भुगतान के बराबर लाभ पर बेच देता है, तो उसके लाभ का प्रतिशत क्या है। ठीक है दोस्तों, ये क्वेश्चन है हमारा मेंस 2018 में सीजीएल में आया हुआ क्वेश्चन है। सिंपल सा क्वेश्चन था, कैसे करते हैं अब देखो। किसी वस्तु का कॉस्ट प्राइस दिया गया है कितना, 80 किलोग्राम, और उसको 30 किलो के लिए, जो 30 किलो का जो 30 किलो के लिए लिए गए भुगतान के बराबर लाभ पर बेच देता है, यानी कि जो 30 किलो का जो है ना ये किसे उसके प्रॉफिट के बराबर हो जाता है, यानी कि जो 30 किलो है वो किसके बराबर है, लाभ के। तो हमें बताना लाभ प्रतिशत। लाभ प्रतिशत कैसे निकालते थे, लाभ प्रतिशत के लिए हमें ये दो चीज़ की रिक्वायरमेंट होती है, ये दोनों चीज़ हमारे पास है। तो यानी प्रॉफिट परसेंट निकालने के लिए क्या चाहिए हमें, यानी कि ये हो गया P upon C P into hundred, यही तो था फॉर्मूला। इस फॉर्मूले का यूज करके हम यहाँ पे निकाल लेंगे, यानी कि कितना लाभ हुआ 30, कॉस्ट प्राइस कितना 80 मल्टीप्लाई बाई 100, 0 से 0, यानी कितना हो गया तीन बटे आठ मल्टीप्लाई बाई हंड्रेड। तीन बटे आठ क्या होता है हमारे साढ़े सैंतीस परसेंट। ये मैंने क्योंकि आपको पीछे अच्छे से याद करा दिए थे, तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको इनकी वैल्यू अच्छे से याद होगी। तो दोस्तों इसका फाइनल आंसर क्या हो जाएगा, साढ़े साढ़े सैंतीस परसेंट। तो यानी ऑप्शन कौन सा ठीक है, ऑप्शन सी जो है हमारा राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, स्क्रीनशॉट ले लो, आगे बढ़ते हैं फिर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन स्क्रीन पर आ चुका है। क्वेश्चन हमारा एक मद इकहत्तर सौ तीस रुपये में बेचा जाता है, जिससे पंद्रह प्रतिशत लाभ होता है। इस मद का लागत मूल्य रुपयों में क्या है। सिंपल सा क्वेश्चन है, इस तरह का कंसेप्ट आपको हमने पीछे बता दिए है, तो करते हैं। क्या दिया है, यानी कि इकहत्तर सौ तीस रुपये सेलिंग प्राइस, भाई बेच रहा तो वो क्या होगा, उसका सेलिंग प्राइस दिया हुआ है, और कितने परसेंट का प्रॉफिट हो रहा है, पंद्रह परसेंट, यानी पंद्रह परसेंट का हमें क्या हो रहा है, लाभ। पंद्रह परसेंट होता क्या है, पंद्रह परसेंट होता है हमारा, इसको किस तरीके से देखो हम कैसे लिखते हैं, पंद्रह बटे पंद्रह परसेंट का मतलब यही तो है, पाँच से काट दो, पाँच या पंद्रह, पाँच से इसको काटेंगे बीस, ठीक है जी, यानी कितना हो गया तीन बटे बीस। पंद्रह परसेंट का मतलब होता है तीन बटे बीस। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर इन्होंने हमने आपको बताया था ये क्या होता है हमारा कॉस्ट प्राइस, ये हमारा रुपयों में हुआ है लाभ, यानी ये क्या हो गया इसका सीपी, ये क्या हो गया प्रॉफिट। तो यहाँ से मैं सेलिंग प्राइस मुझे निकालना हो तो कितना हो जाएगा, इसमें ये ऐड कर देते हैं, यही तो बताया था, यानी कितना हो गया तेईस, और तेईस यूनिट किसके बराबर दी हुई है, तेईस यूनिट दी है भाई सत्रह, ये इकहत्तर सौ तेईस रुपये में बेच रहा, तो यानी कि तेईस यूनिट बराबर किसके है हमारे इकहत्तर सौ तीस के। ठीक है, यानी इसका कितना गुना, ये तेईस तिया हो जाएगा और तेईस से कम तेईस, यानी तेईस ते उनहत्तर हो गया हमारा। और यहाँ पे फिर हमारे बच गए कितने, दो, ठीक है, एक इसका कितना गुना, तीन सौ दस गुना। अब हमें निकालना क्या था, लागत मूल्य यानी कॉस्ट प्राइस, यानी कॉस्ट प्राइस है कितना, बीस, ये बीस का कितना गुना हो जाएगा, तीन सौ दस गुना, ये दो जीरो तो ऐसी और इकतीस दूनी बासठ, तो इसका जो लागत मूल्य होगा कितने रुपए हो जाएंगे, बासठ सौ रुपये। यानी ऑप्शन कौन सा ठीक हो जाएगा, option D is the right answer. ठीक है दोस्तों, सिंपल सा क्वेश्चन था, इस तरीके से हम इस क्वेश्चन को कर सकते थे। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। आगे दूसरे नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ने से पहले इसका दूसरा मतलब हम इसको दूसरे तरीके से भी कर सकते हैं, वो भी आप समझ लीजिए। यानी यदि हमें डायरेक्ट इस तरीके से ना करके डायरेक्ट इसकी सीपी की वैल्यू निकालनी है तो कैसे करेंगे, यानी सीपी is equal to जो सेलिंग प्राइस है, सेलिंग प्राइस कितना है हमारा इकहत्तर सौ तीस रुपये, मल्टीप्लाई बाई क्या करेंगे, यानी जितने परसेंट का लाभ हुआ है उसको सौ में ऐड करके नीचे से उससे भाग करा देंगे अपॉन सौ। ठीक है दोस्तों, इस तरीके से हम इसका कॉस्ट प्राइस भी निकाल सकते हैं। अब इसको सोल्व कर लो, यहाँ से पाँच से कट जाएगा बीस बार, पाँच से कट जाएगा ये तेईस बार, तेईस से ये कट जाएगा हमारा तीन सौ दस बार, क्योंकि अभी कैलकुलेशन वहाँ पे की है। और ये कितना हो जाएगा हमारा इकतीस, इस तरीके से यहाँ से कैलकुलेशन इसकी करके आ जाएगा हमारा पूरा बासठ सौ। तो आप डायरेक्ट इसको चाहे इस तरीके से भी कर सकते हो। तो यानी cost price equal selling price into hundred upon hundred plus profit percent. यदि प्रॉफिट परसेंट हो रहा तो इस तरीके से, ठीक है जी, ये ऐड कर लो या इसको इस तरीके से आप लिख सकते हो। और आपको यदि हानि हो रही है तो फिर भी यदि कॉस्ट प्राइस निकालना तो यहाँ पे क्या करेंगे, यही हो जाएगा हमारा, यहाँ से इसको लॉस निकाल लो, यानी कि इस फॉर्मूले का डायरेक्ट आप यूज करके भी सेलिंग प्राइस निकाल सकते हैं। तो यहाँ से ये दो हमारे कॉस्ट प्राइस के निकालने के फॉर्मूले बनते हैं, तो इनको भी आप याद कर लेना। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन स्क्रीन पर आ चुका है, देखो और करो। इसका ऑप्शन में हमें कमेंट करके बताओ क्या इसका आंसर होगा। वीडियो देख लो आप, पॉज करके इस क्वेश्चन को सोल्व करो, कमेंट करके बताइए क्या इसका आंसर आएगा। हम आगे अब इसको सोल्व कराते हैं, आप भी हमको बता देना, हम आपके कमेंट देखते रहेंगे क्या इसका आप ऑप्शन में इसका आंसर देते हो। और यहाँ पर आप अपना आंसर मैच कर लेना, हम आपको ये क्वेश्चन कराते हैं। देखो कैसे कर देंगे, जब कोई वस्तु तीन सौ पचपन रुपये में बेची जाती है तो उनतीस प्रतिशत की हानि होती है। इक्कीस प्रतिशत का लाभ अर्जित करने के लिए इसे कितने रुपए में बेचा जाता है। अच्छा क्वेश्चन है, यानी कोई वस्तु है जो तीन सौ पचपन रुपये में बेची जा रही है, जब तीन सौ पचपन रुपये में बेचते हैं तो हमें उनतीस प्रतिशत की हानि होती है। लेकिन क्या करता है व्यापारी जो है वो चाहता है कि उसको इक्कीस परसेंट का प्रॉफिट हो, तो वह उस वस्तु को कितने रुपए में बेचे, ये हमारा क्वेश्चन है। करो जी, कैसे करेंगे? मैंने आपको बताया था कॉस्ट प्राइस हमेशा हम कितना मानते हैं, हंड्रेड परसेंट। कितना मानते हैं? हंड्रेड परसेंट, यानी कॉस्ट प्राइस हमेशा हम हंड्रेड परसेंट मान के चलते हैं। तो यहाँ से जो सेलिंग प्राइस कितना दिया हुआ है, तीन सौ पचपन, हानि कितने प्रतिशत की हुई है, उनतीस प्रतिशत। ये हो गया हमारा उनतीस प्रतिशत। उनतीस प्रतिशत का मतलब क्या होता है, उनतीस प्रतिशत यही तो है, उनतीस बटे सौ। मैंने अभी बताया था कॉस्ट प्राइस हमेशा कितना मानते हैं, हंड्रेड, यानी ये क्या हो जाएगा हमारा कॉस्ट प्राइस। हानि कितने की हो गई हमारी, हानि कितने रुपए की हो रही है, उनतीस की। ठीक है जी, ये हो जाएगा हमारा लॉस। तो ये क्या हो गया हमारी लॉस कितना हो गया, यानी कि जो हानि हुई है उनतीस रुपये की। तो यहाँ से सेलिंग प्राइस है, यदि मुझे निकालना है तो कितना, यानी कि कॉस्ट प्राइस में से लॉस को घटा दूंगा तो सेलिंग प्राइस आ जाता है। सेलिंग प्राइस कितना आ जाएगा, सौ में से उनतीस यानी इकहत्तर, यानी कि इकहत्तर यूनिट किसके बराबर दी है, तीन सौ पचपन रुपये के। कितने के, तीन सौ पचपन। इसका कितना गुना, पाँच गुना, यानी कि इकहत्तर पंजे तीन सौ पचपन होते हैं। तो यहाँ से कॉस्ट प्राइस भी कितना हो जाएगा हमारा, कॉस्ट प्राइस भी कितना हो जाएगा, अगर यदि मैं यहाँ से इसका भी पाँच गुना यानी कॉस्ट प्राइस कितना आ गया, पाँच सौ रुपये। ठीक है जी। अब हमें चाहिए क्या, हमें इक्कीस परसेंट का क्या निकालना था, प्रॉफिट। तो आप यहाँ से इसको इक्कीस परसेंट का इस पर प्रॉफिट निकाल लो। भाई इक्कीस परसेंट का प्रॉफिट का मतलब यही तो होगा हमारा। ठीक है जी, ये दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, यानी पाँच गुना एक सौ इक्कीस, ये कितना हो जाएगा, पाँच एकम पाँच, पाँच दूनी दस, दस की जीरो, पाँच एकम पाँच और एक छः, यानी कि जो उस वस्तु का जो सेलिंग प्राइस आ जाएगा कितना, कितने रुपए में बेचना चाहिए, छः सौ पाँच रुपये में। यही क्या होगा इसका आंसर हो जाएगा। ठीक है जी, इस तरीके से आप इसको कर सकते थे, यानी जितने परसेंट की जो हानि हुई है वो आ गई हमारी उनतीस परसेंट। उनतीस परसेंट का मतलब उनतीस बटे सौ, यानी सौ सौ रुपये में उनतीस की हानि हो रही है तो बेच कितने दी, इकहत्तर रुपये में। इकहत्तर रुपये में इकहत्तर रुपये किसके बराबर है, तीन सौ पचपन के, यानी इसका कितना गुना, पाँच गुना। तो कॉस्ट प्राइस भी कितने गुना हो जाएगा, पाँच गुना, यानी कितना, पाँच सौ। अब हमें कितना चाहिए, इक्कीस परसेंट का लाभ। मैंने बताया था कॉस्ट जो कॉस्ट प्राइस है हमेशा कितना मानेंगे, हंड्रेड परसेंट, यानी जब इक्कीस रुपये का जब हमें क्या चाहिए प्रॉफिट, तो क्या कर देंगे, यानी सौ में इक्कीस जोड़ के इसका परसेंटेज निकाल लेंगे, जो भी आएगा वो उसका सेलिंग प्राइस हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, ये क्या यानी छः सौ पाँच रुपये इसका सेलिंग प्राइस। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर।
देखो ये तो हमने आपको इस तरीके से बताया, इसका एक ट्रिक और देख लो जो बहुत छोटे से आप इसके निकाल सकते हैं। यानी फाइनल में हमें क्या निकालना था, इसका सेलिंग प्राइस निकालना है इक्कीस परसेंट का प्रॉफिट प्राप्त करने के लिए। तो सेलिंग प्राइस इसका क्या कैसे निकालेंगे, S P is equal to क्या कर देंगे, जो भी पहले बेची जा रही है कितने रुपए में, तीन सौ पचपन, ये हो गई हमारी तीन सौ पचपन रुपये में बेची जा रही है। कितने रुपए की हानि हुई है, हानि हुई है हमें उनतीस प्रतिशत की। उनतीस प्रतिशत यानी कि कॉस्ट प्राइस हमेशा सौ मानते हैं, सौ में से जब हम उनतीस घटा देंगे तो कितना बच जाएगा हमारा इकहत्तर। कितना बचेगा हमारा इकहत्तर। जो भी हमारी हानि होगी उसको कहाँ लिखेंगे हम, अपॉन में। ठीक है जी, निकालना क्या है, प्रॉफिट। अब प्रॉफिट कितना चाहिए, इक्कीस परसेंट, तो इसमें इक्कीस ऐड कर देंगे तो कितना हो जाएगा एक सौ इक्कीस, यानी यहाँ पे एक सौ इक्कीस। यानी इतनी सारी कैलकुलेशन आप एक लाइन में इस तरीके से भी इसको कर सकते थे। इकहत्तर पंजे तीन सौ पचपन और पाँच गुना एक सौ पच्चीस, एक सौ इक्कीस, एक सौ इक्कीस पंजे कितना होता है छः सौ पाँच। ठीक है दोस्तों, ये इसका इस तरीके से भी आप आंसर निकाल सकते हो बहुत ही कम समय में। अब बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन स्क्रीन पर आ चुका है। क्वेश्चन है, एक दुकानदार को विक्रय मूल्य पर साढ़े बाईस परसेंट का लाभ होता है तो वास्तविक लाभ प्रतिशत क्या होगा। अब देखो क्वेश्चन अच्छा है, इस क्वेश्चन में बहुत बच्चे गलती कर देते हैं, छोटे से क्वेश्चन है लेकिन गलती कर देते हैं। गलती क्या करेंगे, ये जो दिया है दुकानदार को जो लाभ हो रहा है किस चीज़ पर हो रहा है, विक्रय मूल्य पर। ये बात समझने की थी इसमें, क्या थी, विक्रय मूल्य पर प्रॉफिट हो रहा है यहाँ पर कितना, साढ़े बाईस परसेंट का, साढ़े बाईस परसेंट, साढ़े बाईस परसेंट का जो प्रॉफिट हो रहा है वो सेलिंग प्राइस पर हो रहा है। तो साढ़े बाईस परसेंट होता क्या है, देखो इस तरह की जब ये हमारे जिसकी वैल्यू हमें पता नहीं होती तो इस तरीके मैंने आपको बताया था कैसे निकालते हैं, इसको हम तोड़ लेते हैं। यानी इसको लिख सकते हैं हम बीस percent plus two point five percent. बीस परसेंट आपको पता है अच्छे से याद है क्या होता है, एक बटे पाँच, और टू पॉइंट फाइव परसेंट कितना होता है, वन अपॉन फोर्टी। यहाँ से इसको सोल्यूशन करेंगे, ये हो जाएगा हमारा चालीस आठ प्लस एक यानी कितना नौ बटे चालीस, यानी कि जो साढ़े बाईस परसेंट कितना होता है नौ बटे चालीस। ठीक है दोस्तों, इस तरीके से आप इसकी कैलकुलेशन करके इसके वैल्यू निकाल लेते हो। तो मैं इसको यहाँ पे डायरेक्ट लिख देता हूँ अब, यानी कि जो साढ़े बाईस percent is equal to profit हो रहा है कितने का, नौ बटे चालीस। ये किस पे हो रहा है हमारा, सेलिंग प्राइस पर, यानी जो ये वैल्यू दी हुई है ये सेलिंग प्राइस की है। किसकी है, सेलिंग प्राइस की। तो सेलिंग प्राइस ये हो गया, प्रॉफिट कितने का हो रहा है, नौ का। हमें वास्तविक क्या निकालना है, परसेंटेज निकालनी है प्रॉफिट की। जब हमें प्रॉफिट परसेंट निकालते हैं, मैंने आपको बताया था किस चीज़ पे निकालेंगे, हमेशा कॉस्ट प्राइस पर। यहाँ से हम सबसे पहले क्या निकाल लेंगे, कॉस्ट प्राइस, यानी कॉस्ट प्राइस निकाल लेंगे। चालीस माइनस नौ कितना हो गया हमारा, इकतीस। ठीक है दोस्तों, कितना, इकतीस। अब हमें पर, प्रॉफिट परसेंट निकालना है। प्रॉफिट परसेंट क्या होता है, जो यानी जितना भी लाभ, लाभ कितना हुआ है नौ पे नौ कितने पर, इकतीस पर, मल्टीप्लाई बाई हंड्रेड। अब यहाँ से इसको सोल्व कर लो, यानी ये कितना हो गया हमारा नौ सौ बटे इकतीस।
आप देख लो इकतीस या तिरानवे ज़्यादा हो जाएंगे, यानी दूनी चलेगी, यानी ऑप्शन बी तो इसका ऑप्शन हो नहीं सकता, यानी ये इससे काटेंगे कितना चला गया दो बार, कितने बासठ, फिर चल जाएगा हमारा कितना नौ बार, यानी उनतीस। Option A is the right answer हो जाएगा। ये दोस्तों पूरा हम इसको इस तरीके के क्वेश्चन को कभी भी पूरा सोल्व मत करो, ऑप्शन में चेक करते रहो, ऑप्शन के अकॉर्डिंग कैलकुलेशन करो हमेशा। ठीक है बच्चों, आगे बढ़ते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है एक दुकानदार को विक्रय मूल्य पर तेरह दशमलव तीन तीन प्रतिशत हानि है, तो वास्तविक हानि प्रतिशत ज्ञात कीजिए। सेम पिछले कंसेप्ट पर क्वेश्चन अभी हमने आपको कराया है, उसी तरीके से ये भी क्वेश्चन होगा। तो आप इसके ऑप्शन देख लीजिए, ऑप्शन ए बी सी और डी इस प्रकार दिए हुए हैं। तो दोस्तों आप इसका, इस क्वेश्चन का आंसर हमें कमेंट करके बताइए क्या इसका आंसर आएगा, फिर हम आपको नेक्स्ट क्वेश्चन कराएंगे। इसका आप स्क्रीनशॉट ले लो और इसका आंसर ज़रूर बताना। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, किसी वस्तु को बहत्तर सौ रुपये में बेचने पर एक व्यक्ति को उस वस्तु के विक्रय मूल्य पर छत्तीस दशमलव छः छः प्रतिशत की हानि होती है। तो क्रय मूल्य पर पच्चीस प्रतिशत का लाभ प्राप्त करने के लिए उसे किस मूल्य पर बेचना चाहिए? ऑप्शन हमारे ये दिए हुए हैं ए बी सी और डी। ठीक है दोस्तों, करते इस क्वेश्चन को कैसे करेंगे। क्या दिया है, कोई जब हम किसी वस्तु को बहत्तर सौ रुपये में बेचते हैं तो हमें छत्तीस दशमलव छः छः प्रतिशत की हानि होती है। सबसे पहले हमें पता होना चाहिए छत्तीस दशमलव छः छः प्रतिशत की वैल्यू होती कितनी है। ठीक है दोस्तों, कितनी होती है कमेंट करके बताओ। यानी आपको मैंने अभी आपको पीछे बताया भी था, समझाया भी था कि इस तरीके के जो जो हमारी ये ऐसी वैल्यू होती है उसका हम मान कैसे निकालते हैं। ठीक है, मैंने बताया था कैसे इसको तोड़ लेते हैं हम दो पार्ट में, इसको हम इस तरीके से लिख सकते हैं। ठीक है जी, इसको कैसे लिख सकते हैं हम, तीस प्रतिशत प्लस छः छः प्रतिशत। तीस प्रतिशत होता कितना, तीन बटे दस, और हमारा सिक्स पॉइंट सिक्स सिक्स परसेंट कितना होता है, एक बटे पंद्रह। तो यहाँ से भी इसका सॉल्यूशन कर लेंगे, कितना हो जाएगा ये हमारा इन दोनों का एलसीएम तीस, यानी यहाँ से ये नौ और प्लस के दो, पंद्रह दूनी तीस, यानी कितना हो ग्यारह बटे तीस। यानी कि हम छत्तीस दशमलव छः छः प्रतिशत को क्या लिख सकते हैं, ग्यारह बटे तीस। आप देख लो उसको, अब इसका हम डायरेक्ट माना यहाँ पे लिख देते हैं, यानी जो इसकी जो डायरेक्ट वैल्यू आप हमेशा इसको याद रखना कितनी होगी, ग्यारह बटे तीस। ये दोस्तों, तो दोस्तों यानी कि छत्तीस दशमलव छः छः प्रतिशत कितना हो गया हमारा, ग्यारह बटे तीस। अब इन्होंने कहा उसके विक्रय मूल्य पर हानि होती है, ये ये वाली जो लाइन है बहुत इंपॉर्टेंट है। किस चीज़ पर हानि हो रही है, विक्रय मूल्य पर, यानी कि जो ये तीस वैल्यू दी है ये किसकी है, हमारी सेलिंग प्राइस की है। कितनी सेलिंग प्राइस की, और हानि हो रही है कितने की, लॉस जो होता है ग्यारह का। ठीक है, तो यहाँ से यदि मुझे कॉस्ट प्राइस निकालना हो तो कॉस्ट प्राइस कितना आ जाएगा हमारा, कॉस्ट प्राइस तीस प्लस ग्यारह इकतालीस हो जाएगा, ठीक है जी। यानी कॉस्ट प्राइस कितना हो गया हमारा भाई, सेलिंग प्राइस प्लस लॉस, यही तो हमारा कॉस्ट प्राइस होता है। तो कॉस्ट प्राइस कितना आ गया हमारा इकतालीस, और तीस यूनिट कितने के बराबर भाई, तीस यूनिट कितने यानी बहत्तर सौ, यानी बहत्तर सौ रुपये में बेच रहा है, तो ये किसके बराबर हो गई बहत्तर सौ का, यानी इसका कितने गुना, एक जीरो से एक जीरो कट जाएगी और चौबीस थी बहत्तर, कितना दो सौ चालीस गुना। तो कॉस्ट प्राइस भी कितनी हो जाएगी दो सौ चालीस गुनी, यानी जो हमारी सीपीआई है कितनी आ गई इकतालीस गुना दो सौ चालीस। अब आगे क्वेश्चन में कहा है क्रय मूल्य पर, अब कॉस्ट प्राइस पर 25% का लाभ प्राप्त करने के लिए उसे उस वस्तु को कितने रुपए में बेचनी चाहिए, यानी कि अब वो क्रय मूल्य पर 25% का प्रॉफिट मांग रहा है। तो अब यहाँ से सेलिंग प्राइस निकाल लेंगे, अभी हमने आपको पीछे बताया था इसका फॉर्मूला, यानी जो कॉस्ट प्राइस होगा और कितना 25% का हमें लाभ चाहिए, यानी एक सौ पच्चीस बटे सौ, यही तो बताया था अभी पीछे कंसेप्ट में। अब इसको यहाँ से सोल्व कर लो, सोल्व करेंगे, काट लो उसको एक जीरो से, ये इसको ये ऐसे का पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस, पच्चीस चौका सौ, चार छिका चौबीस, और ये हो गया हमारा इकतालीस गुना साठ गुना पाँच, ठीक है जी। पचे कम पाँच, पाँच चौक बीस मल्टीप्लाई साठ, यहाँ से इनकी मल्टीप्लाई करा लो, यानी एक जीरो ये ऐसी, छः पंजे तीस, तीन और छः दूनी बारह, यानी कितना हो गया, ये हो गया हमारा बारह तीन सौ। ये इसका क्या हो जाएगा आंसर। समझ में आया होगा मैं उम्मीद करता हूँ। एक बार और आप देख लो, क्योंकि जो मेन बात है ये विक्रय मूल्य वाली इसको समझने की थी, ये अगर आपको समझ में आ गई होगी लाइन तो ये आपको पूरा क्वेश्चन समझ में आ जाएगा। कहा था किसी वस्तु को बहत्तर सौ रुपये में बेचने पर एक व्यक्ति को एक व्यक्ति को उस वस्तु के विक्रय मूल्य पर छत्तीस दशमलव छः छः प्रतिशत की हानि होती है। विक्रय मूल्य पर यानी सेलिंग प्राइस पर होती है हानि। ये हमारा जो छत्तीस दशमलव छः छः प्रतिशत होता है वो क्या होता है ग्यारह बटे तीस, यानी कि जो तीस है ये वैल्यू हो जाएगी हमारी सेलिंग प्राइस की, और तीस यूनिट बराबर दी है बहत्तर सौ के, ठीक है जी। यानी इसका कितना गुना दो सौ चालीस गुना। कॉस्ट प्राइस निकालेंगे, जब सेलिंग प्राइस और लॉस लॉस दिया तो कॉस्ट प्राइस निकालने के लिए हमने आपको पीछे बताया था, यानी इन दोनों को ऐड कर देंगे, कॉस्ट प्राइस आ गया। भैया दो सौ चालीस गुना है तो ये भी कितना हो जाएगा दो सौ चालीस गुना, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ से इसका कॉस्ट प्राइस ये हो गया। अब हमें बताना है क्रय मूल्य पर 25% का यदि हमें लाभ प्राप्त करना है तो हमें कितने रुपए में बेचनी पड़ेगी। तो सेलिंग प्राइस यहाँ से निकाल ले, कॉस्ट प्राइस पर जो पीछे आपको कंसेप्ट बताया था इसकी कैलकुलेशन करके हमारा कितना आ गया ये आ जाता है, ये क्या हो जाएगा आंसर। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। दोस्तों आते हैं अब हम नेक्स्ट कंसेप्ट की ओर। नया नया जो हम एक नया टाइप आपको पढ़ाते हैं, इस तरह के क्वेश्चन, इसमें नए टाइप के जो क्वेश्चन है उनको देखो। क्वेश्चन है किसी वस्तु के विक्रय मूल्य पर, विक्रय मूल्य में जो उसका विक्रय मूल्य है एक सौ बासठ रुपये की वृद्धि कर देने पर उसकी उन्नीस प्रतिशत की हानि सत्रह प्रतिशत के लाभ में बदल जाती है, तदनुसार उस वस्तु का लागत मूल्य कितना होगा। ये दोस्तों इस तरह के क्वेश्चन को कैसे करते हैं आप समझ लीजिए।
हमेशा हम क्या मानेंगे, कॉस्ट प्राइस मैंने आपको बताया था कितना मान के चलते हैं हम, सौ प्रतिशत मान के चलते हैं। कॉस्ट प्राइस हमेशा कितना होता है, हंड्रेड परसेंट। अब कह रहा है किसी वस्तु के विक्रय मूल्य में एक सौ बासठ रुपये की वृद्धि कर देने पर उसकी उन्नीस प्रतिशत हानि सत्रह प्रतिशत लाभ में बदल जाती है। यानी कि जब हम कॉस्ट प्राइस से इधर जा रहे हैं तो हमें कितने प्रतिशत की हानि हो रही है, उन्नीस प्रतिशत की हानि होती है। ठीक है जी। और उसके बाद फिर ये उन्नीस प्रतिशत की हानि किस चीज़ में बदल जाती है हमारे, सत्रह प्रतिशत लाभ में। कितने में, सत्रह परसेंट लाभ में। ये बात समझ में आई आपको या नहीं आई? देखो इसको आप ऐसे लिख लो चाहे, मतलब कॉस्ट प्राइस हमेशा कितना मानेंगे हम, हंड्रेड परसेंट। जब इस पर हंड्रेड में से यानी कि उन्नीस प्रतिशत की हानि होगी तो कितना बच जाएगा हमारा, उन्नीस परसेंट की हानि यानी एट्टी वन परसेंट। और जब हमें कितना परसेंटेज, कितना लाभ होगा हमें, सत्रह प्रतिशत का लाभ होगा, यानी ये कितना हो जाएगा भाई, सत्रह से ऐड कर देंगे एक सौ सत्रह। चाहे आप इस तरीके से समझ लो, चाहे आप इस तरीके से समझ लो। यानी कि जब ये उन्नीस प्रतिशत से सत्रह प्रतिशत तक पहुंचता है तो कितने रुपए की वृद्धि होती है, एक सौ बासठ। लेकिन परसेंटेज में कितने की वृद्धि हो रही है भाई, उन्नीस से सत्रह तक पहुंच रहा है, माइनस उन्नीस से सत्रह तक जाएंगे तो कितने, छत्तीस की, छत्तीस प्रतिशत की वृद्धि हो जाती है। यानी कि छत्तीस प्रतिशत रुपयों में कितने के बराबर दे रखा है, एक सौ बासठ के। हमें निकालना क्या है, तद अनुसार उस वस्तु का लागत मूल्य, यानी कि हमें किसकी हंड्रेड परसेंट की वैल्यू निकालनी है। ये हमारा क्वेश्चन है। यहाँ से एक परसेंट कितना आ जाएगा हमारा, एक सौ बासठ बटे छत्तीस, यानी ये कर जाएगा अट्ठारह दूनी छत्तीस, अट्ठारह निम्मा एक सौ बासठ, यानी नौ बटे नौ बटे दो। हमें क्या चाहिए, पूरी हंड्रेड परसेंट, यानी हंड्रेड परसेंट क्या हो जाएगी, नौ बटे दो मल्टीप्लाई बाई हंड्रेड। इससे इसको यहाँ से डिवाइड कर दो, कितना हो गया पचास, यानी कि नौ पंजे पैंतालीस, चार सौ पचास रुपये क्या हो जाएगी उसकी कॉस्ट प्राइस। ये इसका आंसर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, समझ आ गया होगा, एक बार और देख लीजिए। जब भी इस तरीके का क्वेश्चन आएगा हमेशा हम कैसे करेंगे, कॉस्ट प्राइस हमेशा हम कितना मानेंगे, हंड्रेड। कितना, हंड्रेड। अब भाई जब हंड्रेड से उन्नीस प्रतिशत हानि होती है, कॉस्ट प्राइस से इधर आए तो हमें हानि हो गई, इधर जब हम सत्रह प्रतिशत तक गए तो हमें सत्रह परसेंट का प्रॉफिट हो गया। जब हम उन्नीस प्रतिशत से माइनस उन्नीस प्रतिशत से प्लस के यानी सत्रह प्रतिशत तक जा रहे हैं तो हमें कितने परसेंट की वृद्धि मिल रही है, छत्तीस प्रतिशत। छत्तीस प्रतिशत वृद्धि किसके बराबर है क्वेश्चन में, एक सौ बासठ के। बस यहाँ से हमें फिर हंड्रेड परसेंट की वैल्यू निकालनी थी, ये क्या हो जाएगा हमारा आंसर। अब इस तरह के क्वेश्चन और देख लीजिए आगे। तो दोस्तों बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, दीपेश एक सौ बीस रुपये का लाभ कमाता है यदि वह पेंसिल की कीमत टू पॉइंट फाइव रुपये प्रति पेंसिल के हिसाब से बेचता है। यदि दीपेश है, दीपेश यानी एक पेंसिल ढाई रुपये की बेचता है तो इसको एक सौ बीस रुपये का लाभ मिलता है। ये है यहाँ से यहाँ तक की लाइन का अर्थ। और वह बासठ रुपये का नुकसान उठाता है यदि वह समान पेंसिल एक यानी कि एक रुपये पचासी पैसे प्रति पेंसिल के हिसाब से बेचता है। यानी कि जब वो एक रुपये पचासी पैसे प्रति पेंसिल के हिसाब से बेच रहा है तो उसको बासठ रुपये का, यानी कि दीपेश को बासठ रुपये का नुकसान हो रहा है। और जब वह ढाई रुपये प्रति पेंसिल के हिसाब से बेचता है तो उसको एक सौ बीस रुपये का लाभ होता है। तो दीपेश के पास कुल कितनी पेंसिल थी? अच्छा क्वेश्चन है, समझो इसको भी हम जो हमने आपको पीछे कंसेप्ट बताया उसी से ही करेंगे। अभी हमने बताया था आपको, मैंने कॉस्ट प्राइस हमेशा कितने मानने के लिए कहा था, सौ। नुकसान कितने का हो रहा है, जब वो 1.85 रुपये प्रति पेंसिल के हिसाब से बेचता है तो उसको बासठ रुपये का नुकसान उठाना पड़ता है। कितने का? बासठ रुपये का नुकसान। जब वह ढाई रुपये प्रति पेंसिल के हिसाब से बेचता है तो उसको एक सौ बीस रुपये का प्रॉफिट होता है, यानी कि एक सौ बीस रुपये के लाभ पर बेच देता है। ठीक है, और जब रुपयों की बात चल रही है, रुपयों में क्या होता है, जब वो ढाई रुपये ढाई रुपये के हिसाब से बेच रहा था और फिर एक रुपया पचासी पैसे के हिसाब से बेचता है, तो वो यहाँ से यहाँ तक पहुँचने में उसको कितने, यहाँ से यहाँ तक पहुँचने में कितने का अंतर आया है हमारा, माइनस बासठ से एक सौ बीस तक पहुँचने में कितने का अंतर आया, कितना हो जाएगा, यानी इन दोनों को ऐड कर लो, ये पूरा आ जाता है कितना, एक सौ बयासी। ठीक है, कितना, एक सौ बयासी। अब एक सौ बयासी रुपये में अब कितनी पेंसिल है, अब यहाँ इसको इसमें से घटा दो, कितना, पाँच और ये पंद्रह, सात, कितना हो जाएगा हमारा, ये नहीं, ये बचेगा हमारा छः, जीरो पॉइंट सिक्स फाइव रुपये हमने घटा दिए तो कितना हो गया, जीरो पॉइंट सिक्स फाइव, यानी टोटल कितने हैं इतने, इससे इसको भाग दे देंगे, यानी कि एक सौ बयासी रुपये में यदि मैं एक पेंसिल जीरो पॉइंट सिक्स फाइव रुपये खरीदता हूँ तो कितनी पेंसिल आएगी, यही तो इसका अर्थ है, इससे इसको भाग दे, यानी कि कोई मेरे पास सौ रुपये है और एक पेंसिल पाँच रुपये के हिसाब से है तो मुझे सौ रुपये में कितनी पेंसिल आएगी, यानी पाँच से हम सौ को भाग कर देते हैं, वही तरीका यहाँ पे है, यानी कि एक सौ बयासी रुपये में पैंसठ पैसे में कितनी पेंसिल आएगी, इससे इसको भाग कर लो, भाग करने पे जो भी इसका आंसर आएगा उसको निकाल लें। यहाँ जीरो से यानी कि दो जीरो बढ़ जाएगी, यानी तेरह हो गया नीचे, ऊपर हो ये हो गया हमारा पैंसठ, ऊपर हो गया हमारा ये इस तरीके अट्ठारह हज़ार दो सौ। अब इसको भाग कर लो, देख लो तेरह से कटता है नहीं, यहाँ पे तेरह पंजे पैंसठ, तेरह कम तेरह, पाँच तेरह चौका बावन और दो जीरो ये ऐसी, पाँच से इसको काट दो, पाँच से काटेंगे पाँच दूनी दस, चार बज गए चालीस, तो पाँच अट्ठे चालीस, तो टोटल कितनी पेंसिल थी दीपेश के पास, दो सौ अस्सी पेंसिल थी। उम्मीद करता हूँ आपको ये अच्छे से समझ आ गया होगा। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, एक व्यक्ति अपनी लागत मूल्य पर लागत मूल्य से 16% नीचे एक वस्तु को बेचता है। अगर उसने इसे तैंतीस रुपये अधिक में बेचा होता तो उसे चौदह प्रतिशत का फ़ायदा होता। पच्चीस प्रतिशत फ़ायदा हासिल करने के लिए उन्हें इस वस्तु को बेचना चाहिए। ऑप्शन हमारे ये है एक सौ पैंतीस रुपये में, एक सौ अट्ठाईस रुपये में, एक सौ साढ़े सैंतीस में और एक सौ तीस पॉइंट पाँच रुपये में। ये हमारे ऑप्शन है इस तरीके से। ठीक है दोस्तों, करते हैं कैसे। यदि कोई एक व्यक्ति अपनी लागत मूल्य से सोलह प्रतिशत नीचे, मैंने अभी बताया है कि लागत मूल्य हमेशा कितने मानते हैं, सौ प्रतिशत, यानी कि जो कॉस्ट प्राइस कितने मानेंगे हम, हंड्रेड परसेंट। सोलह प्रतिशत नीचे भेज रहा है, यानी कि सौ में से यानी सोलह घटा देंगे तो कितना हो जाएगा हमारा, चौरासी। ठीक है जी। और फिर आगे कहा है सोलह सोलह प्रतिशत नीचे बेचता है, एक वस्तु को बेचता है, अगर उसने इसे तैंतीस रुपये अधिक में बेचा होता तो चौदह प्रतिशत का फ़ायदा होता। चौदह परसेंट का फ़ायदा यानी कितना, एक सौ चौदह। ठीक है दोस्तों, कितना एक सौ चौदह हो जाएगा भाई, सौ तो ये है, चौदह प्रतिशत का लाभ प्राप्त करने के लिए कितने रुपए में बेचना चाहिए, यानी एक सौ चौदह परसेंट में। तो यहाँ से यहाँ तक पहुँचने में कितना ये लगा, ये हो गया हमारा चौरासी और सौ तक आया हमारा सोलह और चौदह यानी तीस, तीस परसेंट, यानी तीस परसेंट किसके बराबर, कितने रुपए अधिक में, तैंतीस में। तीस परसेंट कितने के, तैंतीस के। यहाँ से मुझे सौ परसेंट की वैल्यू निकालनी हो तो यानी हमारा कॉस्ट प्राइस आ जाएगा इस तरीके से, ये हमारा कॉस्ट प्राइस आ गया, यानी कि एक परसेंट इसके नीचे चले जाएगा और यहाँ से सौ मल्टीप्लाई दोनों तरफ करा देंगे, यानी एक जीरो से एक जीरो, ये इससे कट जाएगा ग्यारह बार, यानी जो कॉस्ट प्राइस आ गया कितना आ गया, एक सौ दस रुपये। कॉस्ट प्राइस कितना है, एक सौ दस रुपये। उसने कहा है कि एक सौ पच्चीस प्रतिशत का फ़ायदा हासिल करने के लिए उन्हें उस वस्तु को कितने रुपए में बेचना चाहिए। भाई कॉस्ट प्राइस कितना है अब हमारा, एक सौ दस। अब हमें कितने परसेंट का प्रॉफिट चाहिए, एक सौ पच्चीस रुपये का, यानी कि सॉरी पच्चीस पच्चीस प्रतिशत का तो चाहिए प्रॉफिट, यानी कि अब पच्चीस परसेंट प्रॉफिट सौ के कॉस्ट प्राइस कितना मानते हैं हम, हंड्रेड, तो यानी ये कितना हो जाएगा एक सौ पच्चीस बटे, यहाँ से यदि मुझे सीधा क्या निकालना हो अब सेलिंग प्राइस, तो क्या हो जाएगा एक सौ पच्चीस बटे सौ। ठीक है जी, यहाँ से इसको सोल्व कर लो, एक जीरो से एक जीरो, एक एक से पॉइंट यहाँ पे आ जाएगा, यानी कितना one point one multiply by एक सौ पच्चीस। इनके यहाँ से गुना कराओ, ग्यारह पंजे पचपन, ग्यारह दूनी बाईस और पाँच सत्ताईस, ग्यारह कम ग्यारह, ग्यारह और दो तेरह, एक अंक के बाद पॉइंट है तो एक के बाद पॉइंट, यानी कितने रुपए में उसको बेचना चाहिए, one three seven point five, यानी कि एक सौ सैंतीस पॉइंट फाइव रुपीज़ में, जब उसको पच्चीस प्रतिशत का फ़ायदा हासिल करना हो। ठीक है दोस्तों, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। फिर बढ़ते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, एक व्यक्ति आठ प्रतिशत की हानि पर एक सामान बेचता है, यदि उसे इसे यदि उसने इसे साढ़े दस प्रतिशत के लाभ पर बेचा होता तो उसे ये है हमारा ninety two point five zero रुपये अधिक मिलते हैं, यानी कि साढ़े बानवे रुपये अधिक मिलते हैं। तो बारह प्रतिशत का लाभ प्राप्त करने के लिए उसे किस मूल्य पर बेचना चाहिए था, यानी कि सेम पहले वाले कंसेप्ट पर यही भी क्वेश्चन है। करते हैं, करो जी, कैसे करेंगे, यानी कि कितने प्रतिशत की हानि हो रही है, आठ प्रतिशत की हानि पर बेचता है और साढ़े दस परसेंट के लाभ पर बेचता है, यानी कॉस्ट प्राइस मान लिया हमने ये हंड्रेड पूरा, कितने परसेंट की हानि, आठ परसेंट की हानि और साढ़े दस परसेंट के प्रॉफिट पर। जब इस तरीके से बेचता है तो उसको साढ़े बानवे रुपये अधिक मिलते हैं, यानी कि यहाँ से यहाँ तक जो पहुँचता है वो कितने, यानी कि माइनस साठ से साढ़े यहाँ पे कितने, साढ़े दस तक पहुँचेगा तो कितना, साढ़े अट्ठारह परसेंट कितने के बराबर दिया है, साढ़े बानवे। ठीक है दोस्तों, ये यानी कि साढ़े अट्ठावन, ये हो गया हमारा साढ़े अट्ठारह प्रतिशत बराबर दिया है हमारा साढ़े बानवे। यहाँ से मैं एक परसेंट की वैल्यू निकालता हूँ तो कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा हमारा इस तरीके से। ठीक है, यानी POINT से POINT कैंसिल, यानी हो गया हमारा नौ सौ पच्चीस बटे एक सौ पिचासी, नौ सौ पच्चीस बटे एक सौ पिचासी, एक सौ पिचासी पंजे कितना होता है, एक सौ पिचासी पंजे होता है नौ सौ पच्चीस, यानी कि एक परसेंट कितना आ गया हमारा पाँच रुपये के बराबर। और हमें कॉस्ट प्राइस चाहिए हंड्रेड परसेंट, तो हंड्रेड परसेंट कितना हो जाएगा हमारा, हंड्रेड परसेंट हो जाएगा पाँच सौ। यहाँ से कॉस्ट प्राइस आ गई हमारे निकल के कितनी, फाइव हंड्रेड। अब हमें बताना बारह प्रतिशत का लाभ प्राप्त करने के लिए हमें उस वस्तु को कितने रुपए में बेचना चाहिए, यानी सेलिंग प्राइस जब हम निकालेंगे कॉस्ट प्राइस 500 पर 12% का लाभ प्राप्त करने के लिए, तो ये इस तरीके से हमारा ये हो जाता है। ठीक है दोस्तों, यानी कि ये दो जीरो से दो जीरो कैंसिल हो जाएगी और पाँच गुना एक सौ बारह, एक सौ बारह पंजे कितना होता है हमारा पाँच सौ साठ, ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा हमारा आंसर। ये दोस्तों इस तरीके से पीछे वाला भी क्वेश्चन सेम था, ये वाला भी इस तरीके से था। अब बढ़ो नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो दोस्तों हमारा यहाँ तक आज वीडियो की लेंथ ज़्यादा लंबी हो जाएगी, इसलिए हम आगे क्वेश्चन नहीं करवा पा रहे हैं और बाकी क्वेश्चन हम आ, आपको कल नेक्स्ट वीडियो में कराएंगे। तो प्लीज़ आज दोस्तों हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करना ना भूलें। और इन जो क्वेश्चन है हमारे, इनकी आप बार बार प्रैक्टिस करते रहे, क्योंकि जो ये क्वेश्चन है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आपको इन्हीं क्वेश्चन बेस पर पेपर में आपको क्वेश्चन ज़रूर मिलेंगे, तो प्लीज़ इनकी आप बार बार प्रैक्टिस करते रहे घर पर। ठीक है दोस्तों, धन्यवाद, जय हिंद।